Hello everyone, welcome to learning book. Learning book पे आप सभी का स्वागत है। Learning Book के इस वीडियो में हम 19 दिसंबर और 20 दिसंबर से संबंधित Current Affairs के महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे। अपने क्वेश्चन के डिस्कशन की शुरुआत की जाए उससे पहले आप सभी से वही पुराना रिक्वेस्ट, Learning Book को अपना सपोर्ट दें और हमारी वीडियोस को अधिक से अधिक शेयर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, अपने रिलेटिव्स के साथ शेयर करें। और जो नए व्यूअर्स चैनल से पहली बार जुड़े हैं उनसे रिक्वेस्ट है वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दें, जिससे जो भी नई वीडियोस चैनल पे अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आप तक समय से पहुंच सके। आइए फिर शुरुआत करते हैं अपने आज के पहले प्रश्न के साथ। आज का पहला प्रश्न है, किस देश ने फाइजर कोरोना वैक्सीन को आपातकालीन इस्तेमाल के लिए मंजूरी दी है? देखो, फाइजर और बायोएनटेक दो कंपनियों ने मिलकर एक कोरोना कोविड नाइन्टीन का वैक्सीन रेडी किया और इसे सबसे पहले तो मान्यता दी इंग्लैंड ने। इंग्लैंड ने इमरजेंसी कंडीशन में इसकी, इसके इस्तेमाल के लिए मान्यता दी सबसे पहले, और फिर अभी अमेरिका ने भी इसके इस्तेमाल के लिए मान्यता दे दी है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। और उस क्वेश्चन को भी मैंने आपको कराया है कि फाइजर की कोरोना वैक्सीन को पहला कौन सा देश बना जिसने मान्यता दी अपने यहाँ पे इमरजेंसी इस्तेमाल के लिए, तो वो अगर क्वेश्चन आता है तो उसका आंसर होगा इंग्लैंड। और अगर ये आता है कि अभी लेटेस्ट में कौन सा दिया है तो फिर अमेरिका ने दिया है। और दरअसल ये जो बेसिकली फाइज़र कोरोना की वैक्सीन है इसे दो कंपनियों ने मिलकर रेडी किया है। फाइज़र ये अमेरिका की फार्मास्यूटिकल कंपनी है और बायोएनटेक ये जर्मनी की बायोटेक्नोलॉजी की कंपनी है। इन दोनों ने मिलकर इसे कोरोना वैक्सीन को बनाया है और ये M R N A based corona vaccine है। M R N A based COVID nineteen की ये वैक्सीन है जिसे फाइजर एंड बायोएनटेक ने मिलकर बनाया है। अभी क्वेश्चन में सिर्फ फाइजर कोरोना वैक्सीन लिखा हुआ है, लेकिन आप इसे ये समझो कि फाइजर और बायोएनटेक ने मिलकर इसे बनाया है। ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, अमेरिका। और हमारे इंडिया में अभी रूस की जो वैक्सीन है स्पुतनिक वी, उसका ट्रायल फेज चल रहा है जो कि कानपुर में चल रहा है। कानपुर मेडिकल कॉलेज में ट्रायल फेज चल रहा है स्पुतनिक वी का। अगर ये अपने लास्ट फेज में है, अगर ये सक्सेस होता है तो हमारे इंडिया में स्पुतनिक वी का टीकाकरण शुरू कर दिया जाएगा कोविड नाइन्टीन के केसेस के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने सेना के सेना अध्यक्ष जनरल एम एम नरवाणे को गार्ड ऑफ ऑनर से सम्मानित करा है? सऊदी अरब ने हमारे देश के मनोज मुकुंद नरवाने को, हम ये हमारे देश के सेना अध्यक्ष हैं जनरल मनोज मुकुंद नरवाने, जो थल सेना है उसके ये चीफ हैं, इनको सम्मानित किया है गार्ड ऑफ ऑनर से। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। और सऊदी अरब के साथ ही साथ इन्होंने यूएई की भी यात्रा की, मतलब दोनों एक साथ यात्रा की है दोनों देशों का। और ये पहले ऐसे सेनाध्यक्ष हैं जिन्होंने कि किसकी यात्रा की, सऊदी अरब और यूएई की यात्रा की है, मतलब कि खाड़ी के देशों की यात्रा करने वाले ये हमारे देश के पहले सेनाध्यक्ष हैं। और सऊदी अरब दुनिया का सबसे बड़ा तेल निर्यातक देश है और हमारा प्यारा भारत लगभग 18% कच्चा तेल सऊदी अरब से खरीदता है। मनोज मुकुंद नरवाने को अभी हाल ही में कुछ दिनों पहले नेपाल ने general of the Nepal army के आर्मी की भी मानद उपाधि से सम्मानित किया था। तब वो उस टाइम पे नेपाल के दौरे पे थे, अभी वो सऊदी अरब के दौरे पर हैं। हालांकि दो देशों का दौरा एक साथ कर रहे हैं, सऊदी अरब और यूएई, लेकिन सऊदी अरब ने उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर से सम्मानित किया। ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने सचिवालय एवं सरकारी कर्मचारियों को टी शर्ट एवं जीन्स पहनकर दफ्तर में आने से रोक लगा दी है? टी शर्ट और जीन्स पहनकर गवर्नमेंट एम्प्लॉय अब ऑफिस में नहीं जा सकेंगे महाराष्ट्र के। हालांकि महाराष्ट्र ऐसा पहला राज्य नहीं है जिसने जीन्स और टी शर्ट पर रोक लगाई है। महाराष्ट्र से पहले भी बिहार, तमिलनाडु, कर्नाटका, हिमाचल प्रदेश, ओडिशा और राजस्थान ने जीन्स और टी शर्ट पर रोक लगा दी थी, रोक लगा दी है जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, जो सचिवालय के एम्प्लॉय हैं। हालांकि राजस्थान में पहले रोक थी और फिर राजस्थान ने अभी इसी वर्ष फरवरी में इस रोक को वापस ले लिया, मतलब कि अब वहाँ पे अलाउ कर दिया गया है। तो अभी जहाँ जहाँ पे अलाउ नहीं है वो है महाराष्ट्र, बिहार, तमिलनाडु, कर्नाटका, हिमाचल प्रदेश और ओडिशा। और राजस्थान ऐसा स्टेट हमारे देश का जिससे जहाँ पे पहले रोक थी, लेकिन अभी फरवरी 2020 में उसने इस रोक को हटा दिया है। और जीन्स और टी शर्ट ना पहन के आने का जो बात की जाती है वो ताकि जो एम्प्लॉई हैं वो प्रोफेशनल दिखें, मतलब आप जीन्स टी शर्ट में एक स्पोर्ट का लुक आ जाता है और फिर प्रोफेशनल दिखना अलग चीज़ हो जाती है। इसीलिए महाराष्ट्र सरकार ने सचिवालय एवं सरकारी कर्मचारियों को जीन्स एवं टी शर्ट पहनकर दफ्तर आने पर रोक लगा दी है। ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरोना वायरस के कारण लगाए गए लॉकडाउन की वजह से इस साल कार्बन डाइऑक्साइड के वैश्विक उत्सर्जन में निम्न में से कितने प्रतिशत की गिरावट दर्ज की गई? देखो, कार्बन डाइऑक्साइड के इमिशन में इस वर्ष सात प्रतिशत की गिरावट दर्ज की गई। ऐसा कोविड नाइन्टीन की वजह से हर एक देश में लगभग महीनों तक लॉकडाउन रहा, जिससे फैक्ट्री, शॉप, मोटर व्हीकल्स ये सब बंद रहे। तो फिर जो इमिशन होता था कार्बन डाइऑक्साइड का उसमें गिरावट दर्ज की गई। हालांकि ये गिरावट सिर्फ सात प्रतिशत की ही रही पूरे विश्व में। और इसको प्रकाशित किया गया है, एक जनरल है अर्थ सिस्टम साइंस, उसी ने इस डेटा को प्रकाशित किया है। यहाँ पे ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्नाटका के किस प्रसिद्ध संस्कृत विद्वान और कन्नड़ कवि का चौरासी वर्ष की आयु में उडुपी में निधन हो गया? इनका नाम है बन्नजी गोविंदचार्या। देखो ऑप्शन में बन्ना जय लिख गया है, लेकिन ये बन्न जी हैं। बन्न जी गोविंदचार्य, इन्हें पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया था सन 2009 में, और ये संस्कृत के विद्वान हैं, साथ ही साथ कन्नड़ कवि भी हैं। इन्हीं का भी हाल ही में निधन हुआ है। पद्मश्री अवार्ड हमारे देश का चौथा सबसे हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। पहले नंबर पे आता है भारत रत्न, फिर पद्म विभूषण, फिर पद्म भूषण और फिर पद्मश्री। तो इनको जो चौथा हाईएस्ट अवार्ड है सिविलियन के लिए, उससे सम्मानित किया जा चुका है बन्नजी गोविंदचार्य को। ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने राज्य में शादी समारोह के लिए ऑनलाइन पंजीकरण को अनिवार्य कर दिया है? ऑनलाइन पंजीकरण को अनिवार्य किया गया है गुजरात की सरकार द्वारा। कोविड नाइन्टीन केस को देखते हुए गुजरात गवर्नमेंट ने ऐसा निर्णय लिया है कि प्रत्येक जो भी शादी के समारोह होंगे उन्हें ऑनलाइन रजिस्टर्ड करना होगा। और एक गाइडलाइन भी जारी की गई है गुजरात गवर्नमेंट के द्वारा कि 100 व्यक्तियों से अधिक किसी भी समारोह में सम्मिलित होने की अनुमति नहीं है गेस्ट को, मतलब 100 गेस्ट से ज़्यादा कोई समारोह में सम्मिलित नहीं हो सकता है। और अब क्या है कि एक वेबसाइट डेवलप की गई नेशनल इंफॉर्मेशन सेंटर के द्वारा, एक सॉफ्टवेयर डेवलप किया गया है नेशनल इंफॉर्मेशन सेंटर के द्वारा, और इसी नेशनल इंफॉर्मेशन सेंटर के द्वारा डेवलप किए गए सॉफ्टवेयर को डिजिटल गुजरात पोर्टल पर एक्टिव कर दिया गया है ऑनलाइन पंजीकरण करने के लिए। ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डाबर च्यवनप्राश के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? डाबर च्यवनप्राश के नए ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किए गए हैं अक्षय कुमार को, और ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अक्षय कुमार डाबर च्यवनप्राश के अलावा किस किस चीज़ के ब्रांड एम्बेसडर हैं? ये फेजर बुक, ये एक ऐप है जो स्टाफ मैनेजमेंट सोल्यूशन प्रोवाइड कराता है, इसके ब्रांड एम्बेसडर हैं। साथ ही साथ हार्पिक के ब्रांड एम्बेसडर हैं, डॉलर क्लब वेस्ट के ब्रांड एम्बेसडर हैं, माइक्रोमैक्स के ब्रांड एम्बेसडर हैं, थम्सअप के ब्रांड एम्बेसडर हैं, और स्वच्छ भारत अभियान के भी ब्रांड एम्बेसडर अक्षय कुमार हैं। और स्वच्छ भारत अभियान की ब्रांड एम्बेसडर अक्षय कुमार के साथ ही साथ अभी हाल में कैटरीना कैफ को भी स्वच्छ भारत अभियान का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। और अभी जब डाबर च्यवनप्राश के तो अक्षय कुमार नए नियुक्त किए गए हैं, तो ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने वायरलेस इंटरनेट हॉटस्पॉट सेवा परियोजना पीएम वानी को मंजूरी दी है। पीएम वानी का फुल फॉर्म क्या होगा? पीएम वानी का फुल फॉर्म होगा wireless SS network interface. Option A correct हो जाएगा, एसएस नेटवर्क इंटरफेस है। देखो सिर्फ ए में अंतर किया गया है, तो एक में एसएस है, एक में एक्वायर्ड है, एक में एडॉप्टेड है, एक में एक्सेप्ट है। लेकिन आपको आंसर टिक करते समय ये ध्यान रखना होगा कि wireless access network interface correct होगा, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। और पूरे देश में वाईफाई की उपलब्धता बढ़ेगी इस पीएम वानी परियोजना से। अब वाईफाई की उपलब्धता बढ़ने से क्या होगा? देखो, एक तो जो कारोबारी हैं उनको सुगमता होगी, जो स्टूडेंट हैं उनको सुगमता होगी। पूरे देश में फ्री वाईफाई देने की परियोजना है ये पीएम वानी, यानी कि वायरलेस एसेस नेटवर्क इंटरफेस। और जो छोटे बिजनेसमैन हैं उनको फ्री वाईफाई प्रोवाइड कराया जाएगा इस पीएम वानी परियोजना के तहत। और इसे लॉन्च किया है हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय कैबिनेट ने लक्षद्वीप समूह और किस के बीच submarine optical fibre cable connectivity को मंजूरी दी है? देखो, जो एरिया होता है आइलैंड बोलते हैं, आइलैंड चारों तरफ से पानी से घिरा होता है और अंडमान निकोबार द्वीप समूह ये हमारे देश का आइलैंड है, साथ ही साथ लक्षद्वीप भी हमारे देश का आइलैंड है। अब क्या है, ये चारों तरफ से जब पानी से घिरा हुआ है तो यहाँ की कनेक्टिविटी हमारे रेस्ट ऑफ इंडिया से, मतलब कि जो हमारा स्थलीय इंडिया है वहाँ से उतनी प्रॉपर तरीके से नहीं हो पा रही थी। तो इसीलिए ऑप्टिकल फाइबर कनेक्टिविटी सबमरीन यानी समुद्र के नीचे से ऑप्टिकल फाइबर से कनेक्ट किया जाएगा लक्षद्वीप को। पूछा जा रहा है कहाँ से कनेक्ट किया जाएगा, मतलब किस स्थलीय भूमि से इसकी कनेक्टिविटी प्रोवाइड की जाएगी, तो कोची से इसकी प्रोडक्ट, कोची से इसकी कनेक्टिविटी प्रोवाइड कराई जाएगी। लक्षद्वीप की कोची से प्रोवाइड कराई जाएगी सबमरीन ऑप्टिकल फाइबर कनेक्टिविटी को। इससे पहले मैंने आपको क्वेश्चन कराया था कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह की चेन्नई के साथ कनेक्टिविटी को लॉन्च कर दिया गया है, यानी अब अंडमान निकोबार द्वीप समूह में पूरी तरीके से कनेक्ट है हमारे स्थलीय भारत से। ये भी आइलैंड है, चारों तरफ पानी से घिरा हुआ है और 2400 किलोमीटर की ऑप्टिकल फाइबर कनेक्टिविटी को पहले बिछाया गया समुद्र के नीचे और फिर कनेक्ट किया गया अंडमान निकोबार द्वीप समूह को चेन्नई से। तो दो चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। देखो, अंडमान निकोबार द्वीप समूह की जो कनेक्टिविटी दी गई है ऑप्टिकल फाइबर कनेक्टिविटी, ये दी गई है चेन्नई के साथ, और लक्षद्वीप की जो कनेक्टिविटी दी गई है ऑप्टिकल फाइबर कनेक्टिविटी, ये दी गई है कोची के साथ। तो आपको कोची लक्षद्वीप के साथ और अंडमान निकोबार द्वीप समूह चेन्नई के साथ याद रखना है। देखो, जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह की चेन्नई के साथ दी गई है, इसको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा अगस्त महीने में लॉन्च किया जा चुका है, जबकि इसका अभी शुरुआत की गई है। ऑप्टिकल फाइबर कनेक्टिविटी कोची से लक्षद्वीप को जो कनेक्ट करना है इसकी शुरुआत की गई है और इस प्रोजेक्ट का जो लक्ष्य है वो 2023 है, यानी कि 2023 तक लक्षद्वीप को कनेक्ट कर दिया जाएगा कोची से, जिससे ये पूरे भारत से कनेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने अपने प्रमुख कार्यक्रम इको रिट्रीट का दूसरा संस्करण को पाँच स्थानों पर लॉन्च किया है? देखो, इको रिट्रीट ये लॉन्च किया गया है ओडिशा गवर्नमेंट के द्वारा। क्या है ये इको रिट्रीट? इको रिट्रीट एक तरीके का फेस्टिवल का आयोजन किया जाता है उड़ीसा गवर्नमेंट के द्वारा। इसका मेन एम है टूरिज्म को अट्रैक्ट करना, मतलब टूरिस्ट वहाँ पे अधिक से अधिक जाएं। और इको रिट्रीट इसे मरीन बीच पे आयोजित किया जाता है उड़ीसा गवर्नमेंट के द्वारा। अभी पांच स्थानों पे इसके आयोजन के लिए चुना गया है, जिसमें कोणार्क, भितरकनिका, हीराकुंड और दरिंगबाड़ी और भुवनेश्वर, साथ ही साथ सतोकोशिमा। सॉरी, भुवनेश्वर में नहीं, ये सिर्फ सतोकोशिमा में है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, उड़ीसा के पांच स्थान जहाँ चुने गए हैं इको रिट्रीट के लिए वो हैं कोडकर, कोणार्क जो सूर्य मंदिर है वहाँ का कोणार्क, भितरकनिका, हीराकुंड और दरिंगबाड़ी, साथ ही साथ सतोकोशिमा जगह का नाम है। तो ये पांचों स्थान पर इको रिट्रीट होगा। और उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर है। यहाँ के जो सीएम है उनका नाम है नवीन पटनायक। इस इको रिट्रीट में काफ़ी अच्छे से फेस्टिवल मनाया जाता है। जो कोणार्क का सूर्य मंदिर है उसका वर्चुअल तरीका दिखाया जाता है, साथ ही साथ और पुरी जो है वहाँ पे जो मंदिर है उनका वर्चुअल दिखाया जाता है। ये पूरा समुद्र के किनारे बीच पर, मरीन बीच के किनारे इसे इको रिट्रीट को फेस्टिवल को मनाया जाता है। अभी ये शुरुआत की गई थी इसकी पिछले वर्ष उड़ीसा गवर्नमेंट के द्वारा। फिर क्या हुआ, लॉकडाउन लग गया, उसकी वजह से ये दोबारा नहीं हो पाया। तो फिर नेक्स्ट मंथ, नेक्स्ट ईयर जो फरवरी से मार्च के बीच में दूसरा संस्करण इसका शुरुआत करने की उम्मीद है, अगर कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन अच्छी रहती है तो। मतलब उड़ीसा क्या है कि उड़ीसा अपना टूरिज्म को फरवरी से ओपन कर देगा पूरी तरीके से, और उसके बाद ही इन पांचों स्थान पर इको रिट्रीट का दूसरा संस्करण आयोजित किया जाएगा। ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन ने वैश्विक सी ओ टू उत्सर्जन पर उत्सर्जन अंतराल रिपोर्ट 2020, इसको बोलते हैं इमिशन गैप रिपोर्ट 2020 पर वार्षिक रिपोर्ट के अपने ग्यारहवें संस्करण को जारी किया है। देखो, इमिशन गैप रिपोर्ट 2020 को जारी किया गया है यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के द्वारा। ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। क्या है ये emission gap report 2020? Emission gap report 2020 ये कनेक्ट है पेरिस समझौते से, जो पेरिस एग्रीमेंट हुआ था उससे ये कनेक्टेड है। इस रिपोर्ट के जरिए 2030 में जो ग्रीन हाउस गैस का इमिशन होगा उसको प्रिडिक्ट किया जाता है, जिससे क्लाइमेट पर होने वाले वर्स्ट इम्पैक्ट को टाला जा सके। पेरिस एग्रीमेंट हुआ था। पेरिस एग्रीमेंट के तहत एक टारगेट सेट किया गया था कि हम ग्लोबल एवरेज टेम्परेचर को, पहले तो ये टारगेट था दो डिग्री सेल्सियस पर रोक देंगे, और फिर ये टारगेट बनाया गया कि दो डिग्री सेल्सियस से कम करते हुए ग्लो एवरेज ग्लोबल टेम्परेचर को 1.5 डिग्री सेल्सियस पर रोकने की बात कही गई थी पेरिस एग्रीमेंट में। 2030 तक हम इसको डेढ़ डिग्री पर 1.5 डिग्री पर रोक देंगे ग्लोबल एवरेज टेम्परेचर। देखो जो ग्लोबल एवरेज टेम्परेचर है ये वाकई में तो पहले माइनस में था, लेकिन फिर इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ, काफ़ी ज़्यादा पोल्यूशन हुआ, जिसकी वजह से ग्लोबल एवरेज टेम्परेचर ये बढ़ता चला गया। अब इसको 1.5 डिग्री पर रोकने का बात की जाती है पेरिस एग्रीमेंट में और 2030 तक। उसी के लिए प्रत्येक वर्ष यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम द्वारा एक रिपोर्ट जारी किया जाता है ताकि पूरा समूचा विश्व अपने आप का आकलन करे क्या पेरिस एग्रीमेंट पर खरा उतर जाएगा विश्व 2030 तक। और इस रिपोर्ट का नाम है emission gap report 2020। United Nation Environment Programme का हेडक्वार्टर नैरोबी केन्या में है। हालांकि पेरिस एग्रीमेंट से अमेरिका ने खुद को अलग कर लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने Association of South East Asian Nations के डिफेंस मिनिस्टर की मीटिंग 2020 का आयोजन किया, जिसमें भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने भाग लिया? सबसे पहले तो जानने वाली ये बात है कि Association of South East Asian Nations का मेंबर हमारा देश भारतवर्ष नहीं है, और हालांकि इसमें हमारे देश के प्रधानमंत्री सॉरी हमारे देश के रक्षा मंत्री को बुलाया गया और उन्होंने इसमें वर्चुअल रूप से पार्टिसिपेट भी किया। और Association of South Asian Nation का हेडक्वार्टर जकार्ता इंडोनेशिया में है। जो डिफेंस मिनिस्टर की मीटिंग हुई थी जिसमें हमारे देश के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह को आमंत्रित किया गया था, वो हुई थी वियतनाम में। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा और वियतनाम की राजधानी हनोई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संगठन ने आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ इंश्योरेंस के साथ बैंकासुरेंस पार्टनरशिप के माध्यम से जीवन बीमा उत्पाद पेश करने के लिए साझेदारी की है? क्या होता है बैंकासुरेंस? मैंने कई बार बताया है कि जब इंश्योरेंस कंपनियां अपने प्रोडक्ट को बैंक के थ्रू बेचने का काम करें तो उसे बैंकासुरेंस बोलते हैं। मतलब बैंक और इंश्योरेंस कंपनियां दोनों मिलकर काम करें। तो कई सारे बैंकासुरेंस हमारे बैंकों द्वारा किए गए हैं और अभी ये आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ इंश्योरेंस का किस बैंक के साथ हुआ है ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। आरबीएल बैंक के साथ आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ इंश्योरेंस ने बैंक इंश्योरेंस पार्टनरशिप करी है। ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। और कौन-कौन से बैंक ने किस इंश्योरेंस कंपनी के साथ बैंक इंश्योरेंस बनाया है ये मैं रिपीट कर रहा हूँ, आप इसे नोट करोगे। एसबीआई लाइफ, ये भारतीय स्टेट बैंक की ही इंश्योरेंस सब्सिडरी है। एसबीआई लाइफ ने एस बैंक के साथ अपना बैंक इंश्योरेंस बनाया है। बैंक ऑफ बड़ौदा, ये इसने इंडिया फर्स्ट के साथ बैंक इंश्योरेंस का समझौता किया है। पीएनबी पंजाब नेशनल बैंक ने मेट लाइफ इंश्योरेंस कंपनी के साथ बैंक इंश्योरेंस बनाया है। एचडीएफसी लाइफ इंश्योरेंस, ये एचडीएफसी बैंक जो प्राइवेट सेक्टर का भारत का सबसे बड़ा बैंक है, उसका लाइफ इंश्योरेंस है, उसने एस बैंक के साथ अपना बैंक इंश्योरेंस बनाया। तो एस बैंक के साथ एक तो एसबीआई लाइफ, दूसरा एचडीएफसी लाइफ इंश्योरेंस, इन दोनों ने एस बैंक के साथ अपना बैंक इंश्योरेंस उत्पाद पेश किया जा रहा है। और बैंक ऑफ बड़ौदा का इंडिया फर्स्ट के साथ, साथ ही साथ पीएनबी का मेट लाइफ के साथ। ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा RBL bank. ICICI Prudential life insurance ने आरबीएल बैंक के साथ बैंक इंश्योरेंस पार्टनरशिप करी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा देश स्वास्थ्य और चिकित्सा के क्षेत्र में सहयोग करने के लिए भारत के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर करेगा? देखो, स्वास्थ्य और चिकित्सा के क्षेत्र में भारत के साथ सूरीनाम देश हस्ताक्षर करेगा, दोनों एक दूसरे का सहयोग करेंगे। इससे पहले भी हेल्थ सेक्टर के लिए भारत ने कंबोडिया के साथ समझौता किया है। तो हेल्थ सेक्टर के लिए दो कंट्री के साथ भारत का समझौता है, एक तो सूरीनाम, दूसरा कंबोडिया। और स्पेस सेक्टर के लिए भारत ने स्पेन के साथ समझौता किया है। कम्युनिकेशन सेक्टर के लिए जापान के साथ समझौता किया है। बायोडाइवर्सिटी एंड इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन के लिए फिनलैंड के साथ समझौता किया है। तो ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा सूरीनाम। तो ध्यान रखना है कि सूरीनाम के साथ साथ कंबोडिया के साथ ही हेल्थ सेक्टर का भी समझौता है भारत का। हेल्थ सेक्टर के लिए भारत ने दो देशों के साथ समझौता किया है, कंबोडिया और सूरीनाम। और मैंने फिर से रिपीट कर रहा हूँ, स्पेस के लिए स्पेन से, कम्युनिकेशन के लिए जापान के साथ, बायोडाइवर्सिटी एंड इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन के लिए फिनलैंड के साथ समझौता किया है हमारे प्यारे भारतवर्ष ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित उस्ताद देबू का दिसंबर 2020 को निधन हो गया। उन्हें उनके किस योगदान के लिए सम्मानित किया गया है? देखो, सबसे पहले तो ये जान लेते हैं, इन्हें पद्मश्री पुरस्कार प्राप्त हो चुका है, जो कि क्वेश्चन में लिखा हुआ है। इनका नाम है उस्ताद देबू। उस्ताद देबू ये नृत्य के लिए इन्हें पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था और इनका जन्म गुजरात में हुआ था और इनकी मृत्यु जो हुई ये 78 वर्ष की आयु में मुंबई में हुई है। इन्हें पद्मश्री का पुरस्कार 2007 में मिला था। साथ ही साथ संगीत नाटक एकेडमी अवार्ड से भी इन्हें सम्मानित किया जा चुका है। तो ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया कप क्रिकेट टूर्नामेंट के 2021 संस्करण की मेजबानी कौन सा देश करेगा? एशिया कप क्रिकेट टूर्नामेंट के 2021 संस्करण की मेजबानी श्रीलंका करेगा। और एशिया कप में दो तरीके का टूर्नामेंट होता है, एक तो वनडे और दूसरा जो श्रेणी है वो टी ट्वेंटी का है। एशिया कप की बात करें तो हमारा प्यारा इंडिया, इंडिया ने सबसे ज़्यादा बार एशिया कप टाइटल जीता है। सात बार एशिया कप टाइटल भारत ने जीता है, जिसमें से छः बार वनडे और एक बार टी ट्वेंटी एशिया कप का टाइटल भारत के पास आया है। और जो 2021 में होगा उसमें मेज़बानी करेगा श्रीलंका। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियन डेवलपमेंट आउटलुक 2020 सप्लीमेंट पैंडमिक से पुनर्प्राप्ति के पथ पर व्युत्पन्न दिसंबर 2020 ने भारत की जीडीपी दर फाइनेंशियल ईयर 2021 को माइनस नौ प्रतिशत तक कितने प्रतिशत तक संशोधित किया है? देखो, एशियन डेवलपमेंट आउटलुक इसने पहले भारत की जीडीपी को माइनस नाइन प्रतिशत प्रिडिक्ट किया था फाइनेंशियल ईयर 2021 के लिए, लेकिन उसमें कुछ संशोधन किया इसने। अभी इसने संशोधन करते हुए फाइनेंशियल ईयर 2021 के लिए भारत की जीडीपी को माइनस आठ प्रतिशत कहा है। ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। एस एंड पी ने फाइनेंशियल ईयर 2021 के लिए भारत की जीडीपी को माइनस का 7.7 प्रतिशत अनुमानित किया है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने भारत की जीडीपी को फाइनेंशियल ईयर 2021 में माइनस का 7.5 प्रतिशत अनुमानित किया है। तो फिर से रिपीट कर रहा हूं मैं, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने भारत की जीडीपी फाइनेंशियल ईयर 2021 के लिए माइनस सात दशमलव पाँच प्रतिशत प्रिडिक्शन दिया है। एस एंड पी ने माइनस सात दशमलव सात प्रतिशत का प्रिडिक्शन दिया है और एशियन डेवलपमेंट आउटलुक की रिपोर्ट ने आठ प्रतिशत का प्रिडिक्शन दिया है। पहले नौ प्रतिशत था और संशोधित करते हुए आठ प्रतिशत कर दिया है। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शाहीन ईगल नाइन्थ वायुसेना अभ्यास ये किन दो देशों के बीच आयोजित हुआ? शाहीन ईगल ये अभ्यास किया गया पाकिस्तान और चाइना के बीच। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। और जो वायुसेना अभ्यास भारत करता है उसमें इंद्रधनुष और सिंडेक्स ये महत्वपूर्ण हैं, दोनों इस वर्ष आयोजित किए गए। काफ़ी ज़्यादा एक्सरसाइज जो सेनाओं की होती थी वो कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की वजह से इस बार कैंसिल हो गई। सिंडेक्स भारत और सिंगापुर के बीच हुआ और इंद्रधनुष भारत और यूके के बीच हुआ था। तो सिंडेक्स और इंद्रधनुष याद रखोगे, सिंडेक्स इंडिया सिंगापुर का है और इंद्रधनुष इंडिया और यूके का है और शाहीन ईगल ये भारत सॉरी पाकिस्तान और चाइना का है। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, शाहीन ईगल ये पाकिस्तान और चाइना के वायुसेना का अभ्यास है। ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ये आज का लास्ट क्वेश्चन था। मिलते हैं नए Current Affairs के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Keep study on learning book. Thank you for watching this.